आज के वीडियो में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के बारे में बताएंगे, जिसके अंतर्गत डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कैसे की जाती है, यानी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की क्रियाविधि को बताएंगे अथवा मैकेनिज्म ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को समझाएंगे चित्र और उदाहरण सहित। फिंगरप्रिंटिंग की क्रियाविधि को बताने से पहले आपको बता दें कि यदि आप लोग डीएनए फिंगरप्रिंटिंग किसे कहते हैं, इसकी खोज किसने की, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का सिद्धांत क्या है, यानी किस सिद्धांत पर कार्य करती है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के उपयोग कौन-कौन से होते हैं, ये सब जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पार्ट वन वाला वीडियो देखिए, उसमें मैंने टोटल जानकारी चित्रों के माध्यम से बताई है। चलिए अब डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की क्रियाविधि को समझ लेते हैं। तो इसमें पहला स्टेप है घटना स्थल से hair root, skin, semen, blood को कलेक्ट करना, उससे डीएनए अलग करना है। मतलब अब घटना स्थल पर जो खून या बाल की जड़ या त्वचा, वीर्य, इनमें से जो भी मिला उससे डीएनए अलग करना है। यानी घटना स्थल से जो खून या ब्लड सैंपल मिला है उसमें ब्लड सेल्स होंगी, ब्लड की कोशिकाएं होंगी, उन कोशिकाओं में केंद्रक, केंद्रक के अंदर डीएनए होगा, उस डीएनए को निकालेंगे और उसमें से डीएनए को निकालने के लिए अगले स्टेप पर चलेंगे, सेंट्रीफिकेशन ऑफ डीएनए या आइसोलेशन ऑफ डीएनए, या कह लीजिए कि डीएनए को अलग करना या निकालना। तो सेंट्रीफिकेशन को हिंदी में अपकेंद्रण कहा जाता है, अपकेंद्रण। इस पे करते क्या है, इस क्रिया में डीएनए को निकालने के लिए पदार्थ को तेजी से गोल गोल घुमाया जाता है या अपकेंद्रण किया जाता है, जिससे डीएनए अलग हो जाता है। अब डीएनए अलग तो हो जाता है लेकिन उसकी लंबाई अधिक होती है या कह लीजिए कि लेंथ अधिक होती है, इसलिए उसे छोटा करना पड़ेगा। अब डीएनए को छोटा करने के लिए
Use of molecular scissors.
अथवा use of restriction endonuclease enzyme, मतलब डीएनए को काटने के लिए हमें कैंची की जरूरत होगी। चूंकि डीएनए एक बृहद मॉलिक्यूल है, अणु है, अतः इसे काटने के लिए मॉलिक्यूलर कैंची की आवश्यकता होती है या कह लीजिए कि आणविक कैंची की आवश्यकता होती है। और उस आणविक कैंची का नाम है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। यह कैंची अथवा यह एंजाइम डीएनए को अलग-अलग आकार के छोटे बड़े खंडों में तोड़ देता है अथवा कह लीजिए कि छोटे बड़े खंडों में काट देता है और हमें डीएनए के अलग-अलग साइज के फ्रेगमेंट प्राप्त हो जाते हैं। अब ये जो छोटे बड़े खंड मिले या छोटे बड़े फ्रेगमेंट मिले, इन्हें अलग-अलग करना है। Separation of DNA fragment by gel electrophoresis पर आते हैं। तो डीएनए खंडों को अलग करने के लिए ये ट्रे जैसा एक प्लेट होती है या खुला बक्सा होता है, इसमें ऊपर एगारोज जेल भरा हुआ है या डाला गया है।
और इसके इधर किनारे छोटे छोटे गड्ढे होते हैं। डीएनए फ्रेगमेंट के घोल को इन्हीं गड्ढों में डाल दिया जाता है। आप सभी जानते हैं कि डीएनए नेगेटिवली चार्ज होते हैं। जो डीएनए है ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं। इसके विपरीत इधर पॉजिटिवली चार्ज लगाना पड़ेगा, तो पॉजिटिवली चार्ज लगा दिया गया है, एनोड लगा दिया गया है। अब जैसे ही पावर ऑन करते हैं तो डीएनए के फ्रेगमेंट पॉजिटिव चार्ज की तरफ भागने लगते हैं। अब यदि मन में प्रश्न हो कि किसकी सहायता से भागते हैं, तो एगारोज जेल की सहायता से भागते हैं, क्योंकि इस पर एगारोज जेल पड़ा हुआ है, उसी की सहायता से भागते हैं। कुछ समय में छोटे खंड दूर और बड़े खंड पास रह जाते हैं, यानी जो छोटे-छोटे से खंड हैं वो दूर तक चले जाते हैं, जो बड़े खंड हैं वो थोड़ा पास ही रह जाते हैं। इस प्रकार से जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा छोटे खंड और बड़े खंडों को अलग-अलग कर लिया जाता है। अब अगला स्टेप है use of nitrocellulose membrane. Nitrocellulose membrane मतलब डीएनए के इन खंडों को फिल्टर पेपर के द्वारा जेल से अलग कर लेते हैं, यानी एक नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन लेकर के जेल से डीएनए के खंडों को उठा लेंगे। ये काम कैसे करेंगे, तो जेल प्लेट पर नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन चिपका करके डीएनए खंडों को उठाते हैं। इस क्रिया को सर्दन ब्लॉटिंग कहा जाता है। सर्दन ब्लॉटिंग मतलब एगारोज जेल से नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन द्वारा डीएनए खंडों को उठाना ही सर्दन ब्लॉटिंग कहलाता है। ऐसा करने से नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन पर जो डीएनए होते हैं, डीएनए के खंड चिपक जाते हैं और डीएनए खंड नाइट्रोसेलुलोज मेम्ब्रेन पर चिपक तो जाते हैं लेकिन दिखते नहीं हैं, हम उन्हें देख नहीं पाते हैं। अब इन खंडों को देखने की आवश्यकता है, तो देखने के लिए नेक्स्ट स्टेप है hybridization with radioactive probe. Hybridization with radioactive probe अथवा यूज ऑफ प्रोब, यानी अब प्रोब का यूज करेंगे ताकि लक्षण दिखने लगे या डीएनए खंड दिखने लगे। तो हाइब्रिडाइजेशन क्यों किया जाता है? उत्तर होगा कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर्स बाइंड करने के लिए। कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर्स को बाइंड करने के लिए हाइब्रिडाइजेशन किया जाता है। यदि पूछा जाए कि प्रोब क्या है तो बताएंगे लैब में बनाए गए डीएनए के छोटे-छोटे एक सूत्रीय खंडों को प्रोब कहा जाता है। प्रोब क्या है? लैब में बनाए गए डीएनए के छोटे-छोटे एक सूत्रीय खंडों को प्रोब कहते हैं। जो vntr होते हैं इनमें से रिपीटेटिव सीक्वेंस होते हैं। vntr क्या है? रिपीटेटिव सीक्वेंस होते हैं, जैसे ए टी सी जी, ये vntr है। तो प्रोब में इसी का कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर बनाया जाता है। जो प्रोब होता है इसी का कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर बनाते हैं ताकि इसी से जाकर वो जुड़ जाए और डीएनए का खंड पूरा हो जाए। अब इसका कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर क्या होगा? तो ए का टी, टी का ए, सी का जी और जी का सी होगा। इस प्रकार से प्रोब vntr से जुड़ जाते हैं और डीएनए खंड पूरा हो जाता है। अब अगले स्टेप में एक्सरे पास करेंगे, यानी अब डीएनए खंडों को एक एक्सरे फिल्म पर लिया जाता है। जैसे ही एक्सरे करते हैं डीएनए खंड चमकने लगते हैं और अंत में कुछ इस तरह से सैंपल हमें प्राप्त होते हैं। एक संदिग्ध व्यक्ति का डीएनए ये है, दूसरे संदिग्ध व्यक्ति का डीएनए ये है और ये डीएनए अपराध वाली जगह का है, जहां अपराध हुआ था उससे जो डीएनए प्राप्त हुआ है ये वाला है। तो इन दो व्यक्तियों पर शक है कि इनमें से किसी एक ने अपराध किया है। हम सभी लोग जानते हैं कि क्रोमोसोम पेयर्स में होते हैं, जोड़े में होते हैं, एक पिता से और दूसरा माता से प्राप्त होता है। और मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि मनुष्य की प्रत्येक कोशिका में छियालीस गुणसूत्र होते हैं। अब मान लेते हैं कि ये सातवां क्रोमोसोम या गुणसूत्र है और ये दूसरा है और ये सोलहवां है। इसी तरह से दूसरे संदिग्ध व्यक्ति का है और यही क्रोमोसोम संख्या तीसरे वाले की भी है। तीसरे वाले का मतलब है जो डीएनए अपराध वाली जगह से प्राप्त हुआ था उसका है। अब क्रोमोसोम नंबर जो सेवन है इसमें देखिए ऊपर तीन रिपीट्स हैं, नीचे चार रिपीट्स हैं। दूसरे वाले में ऊपर ग्यारह रिपीट्स हैं, नीचे नौ रिपीट्स हैं। इसी तरह से दूसरे क्रोमोसोम में काउंट करने पर आठ सात और दूसरे व्यक्ति में आठ सात निकलते हैं। फिर सोलहवें गुणसूत्र या क्रोमोसोम में काउंट करने पर पाँच दस और पाँच दो निकलते हैं। अब अपराध वाली जगह से प्राप्त डीएनए को देखते हैं तो सातवें क्रोमोसोम में ग्यारह स्मॉल वेरिएबल टेंडम रिपीट्स प्राप्त हुए हैं। फिर दूसरे वाले में नौ स्मॉल वेरिएबल टेंडम्स रिपीट्स प्राप्त हुए हैं। फिर अगले में आठ और सात स्मॉल वेरिएबल्स टेंडम रिपीट्स प्राप्त हुए हैं और फिर पाँच और दो वेरिएबल टेंडम्स रिपीट्स प्राप्त हुए हैं। अब मिलान करते हैं तीनों का कि किसका सेम मिल रहा है। तो देखिए इसका डीएनए अपराध की जगह से प्राप्त डीएनए से सेम मिल रहा है। इसका, इस व्यक्ति का जो डीएनए है और जो अपराध वाली जगह से प्राप्त डीएनए है, इन दोनों का सेम मिल रहा है, एक जैसा मिल रहा है, इसलिए अपराधी ये दूसरा व्यक्ति होगा। अब इन दो संदिग्ध व्यक्तियों के डीएनए को ए तथा बी से दर्शाया गया है और जो अपराध वाली जगह से मिला है उसे सी से दर्शाया गया है। आप क्या करते हैं, एक्सरे के बाद प्राप्त डीएनए को तीनों यानी ए बी सी इनकी तुलना करने पर तुलना करने पर क्या होता है कि जो संदिग्ध व्यक्ति बी है इसका मिलान सी वाले से हो जाता है। सी वाले का मतलब क्या हुआ, जो घटना स्थल से प्राप्त हुआ था डीएनए उससे मेल खा रहा है, इसलिए बी वाला ही अपराधी होगा। चलिए अब एक बार जल्दी से और रिवीजन कर लेते हैं। तो घटना स्थल से खून, बाल की जड़, त्वचा, वीर्य या जो हड्डी होती है कुछ भी अगर मिलता है इनमें से, तो उसमें से ये क्या करेंगे, हम डीएनए को निकाल लेंगे। डीएनए कैसे निकालेंगे, अलग करने के लिए उसका आइसोलेशन करेंगे और फिर आइसोलेशन करने के बाद डीएनए बड़ा सा प्राप्त हो जाएगा जिसकी लेंथ अलग होगी, बड़ी होगी, तो उसे मॉलिकुलर सीजर्स से काटेंगे, यानी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम से उसको काट देंगे। तो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम का प्रयोग करने से या आणविक कैंची का प्रयोग करने से छोटे बड़े खंड डीएनए के प्राप्त हो जाएं। आप जो छोटे बड़े खंड प्राप्त हुए हैं इनको अलग-अलग करना है, तो अलग-अलग करने के लिए जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करेंगे। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के बाद अलग-अलग जो खंड हो गए हैं, यानी छोटे वाले अलग, बड़े वाले अलग, उसको एक फिल्टर पेपर पर यानी नाइट्रोसेल्यूलोज मेम्ब्रेन पर उतार लेंगे और फिर उसमें प्रोब डाल देंगे। प्रोब डालने के बाद उसका एक्सरे करेंगे। एक्सरे करके फिर जो हमें प्राप्त होगा उसकी तुलना कर लेंगे। इस तरह से हमें अपराधी का पता चल जाएगा। इस तरह से डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की जाती है या मैकेनिज्म ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग होती है। आशा है आप सभी लोगों को डीएनए फिंगरप्रिंटिंग अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।